हाय गाइस, कैसे आप लोग? So myself C Abhishek Bansal, I am from Bombay and I take final का ऑडिट। सो इस बार का जो रिजल्ट रहा है, बहुत सारे पास हो गए पर बहुत सारे फेल भी हुए। अगर आप रिजल्ट देखोगे तो लोगों का जो ग्रुप वन अटका है, ग्रुप वन अटका है खाली एक ही सब्जेक्ट की वजह से, वो है ऑडिट। एंड बहुत ही जो लोग पास भी हुए उनको कोई ऐसा टॉप जैसा मार्क्स नहीं आया है। लाइक किसी को अगर अस्सी नब्बे मार्क आएंगे, वो बहुत ही रेयरेस्ट ऑफ रेयर रहा है। जनरली लोगों को sixty, sixty five, seventy, seventy five, eighty आते हैं, पर इस बार की जो रेंज रही है आईसीएआई की वो फोर्टी से लेके फिफ्टी की है। जो रेंज है बच्चों कितनी, फोर्टी टू फिफ्टी की ही रेंज है। अच्छा, अगर आप देखोगे इस बार का जो रिजल्ट रहा है फाइनल का ऑडिट में, इंस्टीट्यूट ने थर्टी वन, थर्टी टू मार्क्स के बहुत सारी मार्कशीट्स है। मेरे पास ये करीबन पंद्रह अठारह मार्कशीट आई है जिसमें थर्टी वन या थर्टी टू ऑडिट में दिया हुआ है। जनरली इंस्टीट्यूट थर्टी नाइन पे रोकता है, पर इस बार थर्टी वन थर्टी टू दिया है। अब अगर मैं इसको एनालाइज करता हूं, क्योंकि अगर आप देखोगे एफ आर में लोगों को फिफ्टी टू के आसपास है, ये एफ आर के मार्क्स है। ए एफ एम में जो मार्क्स है भाई साहब अलग लेवल के मार्क्स है लोगों को, सेवेंटी फोर है, सेवेंटी सिक्स है, एटी सिक्स है, एटी एट है, नाइंटी टू है, ये ए एफ एम के मार्क्स है। अच्छा, अगर किसी को ए एफ एम में इतना अच्छा मार्क्स आता है, इसका मतलब ये तो नहीं ना कि बच्चा डम है, मतलब उसमें दिमाग नहीं है, तीस मार्क आएगा मतलब। तो जिनको भी तीस मार्क के आसपास आया, I request everybody to please call for the paper and send the paper for revaluation. कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो तकलीफ हुई है, ये कोइंसिडेंस नहीं हो सकता ना कि जैसे थर्टी वन मार्क्स आए, थर्टी टू मार्क्स आया है, it can not be coincidence. मतलब कुछ ना कुछ तो डाउनग्रेडिंग की है इन्हें, और रीजन तो समझ में है हमें। तो हमें दो चीज करने, सबसे पहले send your paper for revaluation, और दूसरा आर टी आई से पेपर मंगाओ। आर टी आई से मंगाना पेपर, ठीक है, आर टी आई से पेपर में समझ में तो आए कि क्या है, क्योंकि देखो अगर मैं पेपर को एनालाइज करता हूं, पेपर आया था एक सौ अठारह मार्क का, ठीक है, पेपर अगर हम एनालाइज करते हैं, पेपर आया था एक सौ अठारह मार्क का, इंक्लूडिंग ऑप्शन नहीं, हाँ एक सौ अठारह मार्क इंटरनल ऑप्शन भी आया था, जिसमें से अठासी मार्क्स मेरा थियोरी में था, तीस मार्क मेरा एम सी क्यू में था, ये थियोरी बराबर। अब अगर हम अज्यूम करते हैं हद पार, मैं अपने आप को एकदम डाउनग्रेड कर देता हूं सर, एम सी क्यू में तीस मार्क में से मेरे को पंद्रह दिया होगा, हद पार, राइट, या शायद बीस दिया होगा। तो मतलब this is, अगर मेरे को एम सी क्यू में पंद्रह से बीस तो शायद आपने मार्क है, क्योंकि मेरे को नहीं पता एम सी क्यू का लेवल कैसा था। जो फीडबैक आया था एम सी क्यू का लेवल बहुत अच्छा था, लोगों के एम सी क्यू बहुत अच्छे गए थे। तो हम पंद्रह से बीस मार्क अज्यूम कर लेते एक बार, जो जब पेपर आएगा तब समझ में आएगा कि एग्जैक्टली कितना आया। पर हम अगर पंद्रह से बीस मार्क यहां अज्यूम करते हैं, that means मेरे को अठासी मार्क्स में से जहां हमने सत्तर मार्क्स अटेम्प्ट किया, खाली दस से पंद्रह मार्क ही आया है।
भाई इतना तो बुरा पढ़ के नहीं होगा, भले आपने मॉडल से पढ़ा होगा, आपने कोई और ऑथर से पढ़ा होगा, कोई और टीचर से पढ़ा होगा, सेल्फ स्टडी किया होगा, वीडियो यूट्यूब से पढ़ा होगा, Telegram से पढ़ा होगा, कोई नोट से पढ़ा होगा, इतना बुरा तो नहीं लिख सकते थे ना भाई। फाइनल सीए तक पहुंचे और ए एफ एम में एग्जेम्पशन भी है लोगों को, पूरा ग्रुप क्लियर नहीं है, ए एफ एम में एग्जेम्पशन है और ग्रुप तो क्लियर है। ऐसे भी प्रोबेबिलिटी वाले बच्चे हैं सी जिनके दोनों ग्रुप नहीं है, जिसमें बहुत ज्यादा कम मार्क्स है, तो मतलब कहीं ना कहीं दिक्कत अपने में थी। पर अगर ऑडिट की अगर हम स्पेसिफिकली बात करें, it can not be a coincidence कि एग्जेम्पशन ए एफ एम में, एफ आर में पचास से चौवन के मार्क्स की है एंड भैया ऑडिट में इकतीस मार्क है, थर्टी वन थर्टी टू के मेरे पास खुद के बाद I think पंद्रह से अठारह मार्कशीट आई हुई है। सो, जिनको भी आई है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, पहला चीज आप एक तो पहले पेपर्स मंगाइए और पेपर रिवाइल पे भेजिए कि भैया दिक्कत क्या हमें समझ में तो आए, ठीक है। अब the sooner the better, we accept the result, I am saying we accept the result, मैं भी आपका एक्सपेक्ट एक्सेप्ट कर रहा हूं, आप भी अपना रिजल्ट एक्सेप्ट कीजिए। अब मेरे सामने नवंबर चौबीस है, सीधे देखो आई से अपने को पता कुछ करता नहीं है, अब वो आंदोलन कर लो, दिल्ली के आगे जाके बैठ जाओ, Twitter कर लो कर लो, कुछ नहीं करता आई सी ए। वो आपने मई चौबीस के एग्जाम के टाइम पे देख लिया, पोस्टपोन करो इलेक्शन के टाइम पे, कुछ हुआ नहीं ना, ठीक है। तो वो नेगेटिविटी में नहीं जाना है। बट हमको दिक्कत क्या है, जैसे अगर हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर पहले क्या बोलते हैं, अच्छा आप एक्सरे करा लीजिए, आप सोनोग्राफी करा लीजिए, समझ में तो है कि दिक्कत क्या है, हाँ प्राइमा फेसी दिख रहा है दिक्कत है, पर उसका कॉज क्या है, हम उसको डायलिसिस तभी करेंगे जब हमको पहले एनालिसिस करने को मिले, तो पहले हमको पेपर चाहिएगा, ठीक है। नाउ अब रिजल्ट एक्सेप्ट कर लिया अपन ने, अब मेरे पास क्या है, मेरे पास एक सौ सात डेज है, आज से अगर मैं काउंट करता हूं मेरे पास एक सात दिन है। सबसे पहले चीज जिनकी आर्टिकलशिप चल रही है भाई पॉज ले लीजिए, बॉस से रिक्वेस्ट कीजिए भैया देखो नहीं हुआ है मुझसे पांच छह महीने में की छुट्टी में, चार महीने की छुट्टी में, मेरे पास अभी तीन महीने हैं, मेरे से नहीं होगा, मुझे पता है मेरे से दिक्कत है, आपको चाहिए नवंबर चौबीस के बाद मुझसे एक्सटेंशन ले लीजिएगा, सर करवा लीजिएगा, बट आज मुझे लीव दे दीजिए। अच्छा, तो ये हो गई कि कौन से वाले बच्चों की बात, जो लोग आर्टिकलशिप कर रहे हैं या जिनको कुछ पेंडिंग है। अब जो लोग जॉब कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चे होंगे, जुलाई का प्रेशर, सितंबर का प्रेशर, जुलाई होगा सितंबर मान लेना पढ़ाई नहीं होगी। तो अगर मैं जाता हूं छुट्टी पर कभी अक्टूबर में, भाई साहब अक्टूबर में हम छुट्टी पर जाएंगे तीस दिन, महारथी सब्जेक्ट कैसा पढ़ोगे? अगर पॉसिबल है क्विट करना जॉब को फॉर सम टाइम, मैंने वापस से बोलता हूं, अगर पॉसिबल है जॉब को क्विट करना for some time, I would request you with the folded hands, please quit and appear for the exam. Reason being, understand, जो आज आप नौकरी कर रहे हो पच्चीस हजार रुपए कमा रहे होंगे, तीस हजार रुपए कमा रहे होंगे, चालीस हजार रुपए कमा रहे होंगे, वही जिस दिन पास हो जाओगे पहली नौकरी होती है साठ सत्तर अस्सी हजार रुपए की। सीए फॉर्म में साठ हजार मिल जाते हैं, पचास साठ हजार मिल जाते हैं, ठीक है। कॉर्पोरेट जब होता है कॉर्पोरेट ज्वाइन करोगे तो सत्तर हजार के आसपास मिल जाता है, बिग फोर ज्वाइन करते हो अस्सी हजार के आसपास मिल जाता है, ठीक है। कोई बड़ी एम एन सी ज्वाइन कर लिया अस्सी हजार के आसपास, काम ऑलमोस्ट सिमिलर सेम सही रहता है। और वैसे भी अगर आप जॉब काम कर रहे हो, आपको जॉब कहाँ मिलेगी उसका कोई यूज है नहीं। अगर आपको बैंक में जॉब मिलती है, I T R जो आप भर रहे हो, टैक्स ऑडिट कर रहे हो, जी एस टी के रिटर्न भर रहे हो, कुछ काम का नहीं उधर जाके उनका प्रोसेस सीखना पड़ेगा ना। रिलायंस ग्रुप में, अडानी ग्रुप में आपको जो नौकरी मिलती है उनका प्रोसेस सीखना पड़ेगा। मैंने बोला अगर पॉसिबल है तो, अब जिसको फाइनेंशियल इशू है, पापा रिटायर हो चुके हैं, पापा की एज है, फैमिली में आ, कोई अर्नर नहीं है जिसपे आप पे डिपेंडेंसी है, तो I would request you pressure मत लीजिए बॉस के काम के लिए। जुलाई अगस्त सितंबर का आपका काम नहीं है, आप सी ए नहीं हो, आप फर्म नहीं चला रहे हो, आपकी फीस नहीं, आप you are just an employee. लोगों ने क्या किया, सारा दुनिया का बोझ हम ही उठाते हैं, अपने कंधों पे ले लिया। क्लाइंट का I T R file नहीं हुआ है, हाँ सर हमारी गलती है। क्लाइंट ने डेटा नहीं दिया है सर, हाँ हमारी गलती है। उसने ओ टी पी नहीं दिया है, हाँ सर वो भी हमारी ही गलती है। तो अगर तुम उस फैक्ट को अगर अपने कंधों पे लेके चलोगे तो वही फिर कहानी, फिर वही नवंबर चौबीस की कहानी हो जाएगी कि रिजल्ट नेगेटिव आया। तो आप अगर कहीं भी दस से छह की अगर आपकी नौकरी का टाइम, आप कोई भी शहर से हो, if your office hours are ten to six में भी eleven to six, if it is possible take few days work from home. Request करने में क्या जाता है, सर हफ्ते के दो दिन मुझे वर्क फ्रॉम होम दे दीजिए। अंडरस्टैंड, जब आप घर पे रहोगे ना तो क्या होगा, जो आपका ट्रैवल टाइम होता है ना वो बचेगा, ट्रैवल टाइम, और ट्रैवल टाइम में माइंड शांत रहेगा, पढ़ने के लिए समय मिलेगा। क्योंकि देखो अगर आप दस बजे कहीं पहुंचना होगा, आप घर से शायद साढ़े आठ बजे निकलते होंगे, शायद नौ बजे निकलते होंगे, छह बजे निकलोगे तो छह तो कोई छोड़ता नहीं, साढ़े छह सात तक निकलो, घर पे आठ बजे पहुंचोगे। तो अगर आप बारह घंटा घर से बाहर हो, हम आठ घंटा जनरली हम सोते हैं, बराबर, बीस घंटे चले गए, बचते चार घंटे, उसमें से एक दो घंटा खाना पीना खाओगे, डेली कोरस नहाना धोना, बराबर, बचता दो ही घंटा है, कैसे पढ़ाई होगी? फिर मिलता है वीकेंड खाली, शायद संडे ही मिलेगा क्योंकि तो जुलाई का सीजन है, सर संडे के दिन शायद ऑफिस में बुला रहे होंगे, या संडे के दिन सर घर का काम करना है, मम्मी ने कुछ काम दे दिया है, अगर शादी हो चुकी है, हस्बैंड वाइफ जो भी है, कुछ काम है, तो कब पढ़ोगे यार? और तुमको ही पता है पढ़ाई बिना नहीं क्लियर हो सकते। गलती हुई है तो हुई है, अब गुनाह नहीं होना। Success is delayed not denied, अगले टाइम में निकल जाएंगे। तो अपने को क्या करना है, सबसे पहली चीज, अगर छुट्टी पॉसिबल है तो छुट्टी ले लीजिए, छुट्टी नहीं पॉसिबल है दूसरा ऑप्शन क्या, वर्क फ्रॉम होम, एक दो दिन तो मांगो हफ्ते का। अगर मिलता है कि फ्राइडे सर मुझे वर्क फ्रॉम होम दे दो, तो फ्राइडे सैटरडे संडे तीन दिन मेरे को पढ़ने के लिए मिल जाएंगे। सी रूटीन बनाना पड़ेगा अभी, क्योंकि मई की एग्जाम खत्म हो गई, जून चिल मारा जिंदगी में, पार्टी कर लिया, मजे कर लिए, ठीक है, जुलाई में आप टाइम पास कर लिया, रिजल्ट आएगा रिजल्ट आएगा, ठीक है, डेढ़ महीना से अभी पढ़ाई नहीं हुई है।
तो अपने को पढ़ना तो पड़ेगा ना, तो उसके लिए टाइम निकालना पड़ेगा। दिन में चौबीस घंटे आपके पास है, मेरे पास है, रैंक वन के पास है, बॉर्डर वाले के पास भी चौबीस घंटे। तो क्या करना पड़ेगा, पहले अपने को या तो छुट्टी, या तो वर्क फ्रॉम होम, या फिर अगर दोनों पॉसिबल नहीं हो रहा है आप क्या करें, अगर आप ट्रैवल करो you are going by public mode, bus से ट्रैवल कर रहे हो आप, अगर गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हो, शेयरिंग का टैक्सी से, मेट्रो से, ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हो, उस टाइम पे हर टीचर के, जो भी टीचर आपको पसंद है, जिनके भी आप वीडियो देखते हो, आप उनके वीडियो फोन में डाउनलोड कर लीजिए और रास्ते में चलते हो उसको सुनो। गाना सुनने से अच्छा लेक्चर सुनो। सी क्या होगा, पहला दिन सुनोगे कुछ ठीक है, शाम को फिर सुनोगे ठीक है, तीसरे दिन क्या होगा, चौथे दिन क्या होगा, वो दिमाग में बैठने लगेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने अगर अज्यूम करो मेरा एक लेक्चर अपलोडेड है, मैराथन है, जिसमें न्यू स्टैंडर्ड्स की सीरीज है, मैं बोलता हूँ आपने उसको डाउनलोड कर लिया और आपने उसको बार बार सुना, अरे कभी ना कभी तो आपका माइंड उस बात को सुनेगा ना। जैसे गाने के लिरिक्स अपने कैसे दिमाग में बैठ जाते, थोड़ी आप उसको रट्टा मारते, लिख के प्रैक्टिस करते, नहीं वो बैठ जाए क्योंकि बार बार सुना अपन ने वो चीज। एटलीस्ट क्या होगा, कुछ चैप्टर तो जब तक आपकी छुट्टी नहीं आती है एटलीस्ट कुछ चैप्टर तो अपन उसी में कर लेंगे ना। तो ट्रैवल टाइम यूज कीजिए to revise theory subject. A F M की थियोरी है आपके पास, एफ आर की शायद कुछ थियोरी होगी, ऑडिट तो पूरा थियोरी है, तो ट्रैवल टाइम यूज कीजिए, ठीक है। अब हम स्पेसिफिकली बात की, मैंने आपको जनरल के लिए बता दिया, अब हम बात करते हैं स्पेसिफिकली ऑडिट के लिए। अब ऑडिट के लिए क्या करना है, now I assume आप इकतीस जुलाई का प्रेशर सस्टेन करोगे, मतलब आप जियोगे इस प्रेशर पे, थर्टी फर्स्ट जुलाई खत्म हो गया, मैं अगस्त से पढ़ाई शुरू करता हूँ, ठीक है। अब now if I go to I C A I का वेबसाइट, मैं आपको दिखा दूं सारी चीजें, दो मिनट लगेगी। अच्छा, अमेंडमेंट नहीं है कुछ भी, जिसको भी डाउट है अमेंडमेंट नहीं है, नवंबर चौबीस में कोई अमेंडमेंट नहीं है। आरटीपी में कोई क्लैरिफिकेशन आता है वो देखेंगे बाद में, पर अभी कोई अमेंडमेंट नहीं है। So if I see there are nineteen chapters, ठीक है, नाइनटीन चैप्टर्स है हमारे पास, जिसमें से I think दो या तीन ही बड़े हैं, बाकी सारे छोटे छोटे चैप्टर्स हैं। तो आपको क्या करना है, पहले जो भी नए चैप्टर्स है, न्यू न्यू चैप्टर्स, कौन से वाले, S R E S A E वाला, एस आर एस वाला हो गया, एथिकल स्टैंडर्ड वाला हो गया, वो जो छह चैप्टर्स डिजिटल ऑडिट, जो छह चैप्टर्स नए आए हैं, पहले आपको वो करना है। सो I assume मैं अगर फर्स्ट अगस्त से शुरू करता हूं, दो घंटा सुबह टाइम निकालना पड़ेगा, कैसे निकालोगे वो आपको देखना है, एक घंटा शाम को, कुछ नहीं करना है, जो दो घंटा सुबह पढ़ा उसी को शाम को रिवाइज करना है, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। टारगेट is fifteen सितंबर, कुल मिला के फोर्टी फाइव डेज।
ठीक है, कुल मिला के पैंतालीस डेज है। यहां पर क्या हो रहा है, आपको पैंतालीस डेज में क्या करना है बच्चा, नाइनटीन चैप्टर्स पढ़ना है, नाइनटीन चैप्टर्स। तो मतलब दो दिन अप्रोक्स में आपको एक चैप्टर खत्म करना है। और क्या हो रहा है, शाम को जब आप कर रहे हो ना, तो ये एक घंटा मैंने मैक्स बोला, शायद आधे पौने घंटे में, जैसे पीएसयू वाला चैप्टर है, सीएफएस वाला जो चैप्टर है, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला चैप्टर, ठीक है, वो तो आधे पौने घंटे में रिवाइज हो जाएगा। हाँ, कुछ चैप्टर में एक घंटा लग जाएगा। तो मैं ये बोला कि सुबह पढ़ा, अंडरस्टैंड। अभी दिक्कत क्या है कि हमको याद ही नहीं रहा, तो याद करना पड़ेगा। तो जो सुबह पढ़ा अपन ने वो शाम को रिवाइज कर लिया, वाइस वर्षा। आप जिसको शाम को पढ़ना पसंद है, ऑफिस से आने के आप शाम को पढ़ो, सुबह ऑफिस से जाने से पहले या रास्ते में पूरा कंटेंट को रिवाइज कर लो। तो क्या हो रही है, पढ़ाई भी हो रही है, रिवीजन भी हो रही है, पढ़ाई भी हो रही है, रिवीजन भी हो रही है। सर पढ़ना कहां से, आपके पास जो भी ऑथर की बुक है आप वो लेके बैठिए। ऑथर की बुक नहीं है आपके पास, आईसीआई का स्टडी मटेरियल है तो स्टडी मटेरियल ले लीजिए, ठीक है। और खुद का नोट्स स्क्रिबल कीजिए। नोट्स अगर नोट्स बना रखे, जैसे जो मुझसे पढ़ चुके हैं उन्होंने नोट्स बना रखे होंगे, उसे को आपको बार बार याद करना है। जिसने नोट्स नहीं बनाए स्क्रिबल कीजिए। सर स्क्रिबल का मतलब क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी अगर मैं बात करता हूं, जैसे अभी थोड़ा सा अगर कारो की बात करते हैं, सर कारो किसको एप्लीकेबल है, C A R O is applicable to all the companies, ठीक है, ऐसे लिख दिया मैंने। C A R O is not applicable to B I P S, banking, insurance, private, section eight, O P C, small. Sir private में तीन कंडीशन होती है, ठीक है, पेड अप शेयर कैपिटल होता है एंड रिजर्व्स होता है, फिर आउटस्टैंडिंग लोन होता है, तो इसको स्क्रिबल बोलते हैं। तो जो पढ़ा देखो याद है दिमाग में से। फिर कारो के क्लासेस सर पहला क्या होता था, फिक्स एसेट होता था, सर सेकंड होता था इन्वेंट्री होता था, ठीक है, डी से डेट्स गिवन हो गया, ए से एडिक्वेसी। तो मेरे को याद है क्योंकि बार बार लिखा हुआ है ये चीज, एक पेपर में, रफ पेपर में स्क्रिबल करो, क्योंकि याद रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होना बहुत जरूरी है, ठीक है। So right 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 right, ठीक है। अच्छा, कहीं नहीं जाना है आपको और कहीं नहीं जाना है, खाली क्या करना है, आईसीआई के पीछे के जो मॉड्यूल के जो क्वेश्चंस है, मॉड्यूल क्वेश्चन प्लस आपको पता है बीच में कुछ आए थे T Y U test और अंडरस्टैंडिंग, वो प्लस मई चौबीस का जो एक्चुअल पेपर होगा वो, उसका सजेशन अभी तक आया नहीं है, आ जाएगा बच्चों। मई चौबीस का एक्चुअल पेपर आया नहीं, अभी आ जाएगा। और आरटीपी और एमटीपी वन एंड टू, इनको ढंग से सॉल्व करो। For example C F S chapter हो गया, सीएफएस चैप्टर खोला, मॉडल से पढ़ लिया अपन ने, टीवाईयू कर लिया, खत्म। मई चौबीस में देखो सीएफएस से कोई क्वेश्चन आया था, हाथ के हाथ सॉल्व कर दीजिए। एमटीपी में जाइए देखिए, आरटीपी में देखो, आरटीपी में तो चैप्टर वाइज होता ही है, वहां जाके तो उस चैप्टर का सारे क्वेश्चन जहां यहां वहां रखे तो वो मैंने कर लिए, खत्म। अब भैया इससे बाहर से कुछ नहीं आ सकता। कोई बच्चा बोलेगा सर एमसीक्यू के लिए क्या करना है, देखो एमसीक्यू तुम कितना भी प्रैक्टिस कर लो, हजार दो हजार दस हजार प्रैक्टिस कर लो, कुछ भी नहीं आ सकता है। आईसीआई के मॉडल में बहुत सारा एमसीक्यू वो कर लो, बाकी पूरा कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर आप कोई भी एमसीक्यू तो कर लोगे आराम से।
ठीक है, ये आपका पैटर्न होना चाहिए। मेरा टारगेट है पंद्रह सितंबर। सितंबर में फिर मैं बीच में आऊंगा जहां पर हम आपको करेंगे, जहां पर मैं रिवीजन करवाऊंगा यूट्यूब पर, ठीक है। Will be doing it live revision on the YouTube on my channel only, ठीक है। हाँ, रिकॉर्डेड कंटेंट पड़ा हुआ है चैनल पर ही, जैसे एस आर ई वाला का एक पूरा एक सीरीज है और पुराने जो चैप्टर्स है, ओल्ड चैप्टर्स है, उसका एक अलग सीरीज है, वो दोनों को आप चलते फिरते याद कीजिए, बहुत है। अब कोई बच्चा है जो अलग टीचर से पढ़ा है, नहीं याद है, नहीं समझ में आया, मजा नहीं आया, ठीक है, अब उनके लिए नवंबर चौबीस के लिए स्पेसिफिक बैच है, एग्जाम ओरिएंटेड बैच, ठीक है। It is approximately one twenty hundred fifteen hours, one twenty hours approx है, ठीक है। वन क्वेश्चन बैंक है, वन मेन बुक है और साथ में नोट्स क्लास में ही लिखवाए हैं, क्वेश्चन बैंक सॉल्व करवाया। एक है सुपर फास्ट ट्रैक बैच है which is approximately I think seventy hours का बैच है, उसमें भी सेम बुक है, वन क्वेश्चन बुक है, वन मेन बुक है। नोट्स मैंने होमवर्क दिया क्योंकि वो करीबन साठ सत्तर घंटे का तो लाइव बैच था वो, मतलब was on zoom. E O B वाला स्टूडियो रिकॉर्डेड बैच है and it is in hundred percent English and very simple basic English, ये हिंदी इंग्लिश मिक्स है, ठीक है। इस बार बॉम्बे में हम कोई क्रैश कोर्स लेकर आ रहे हैं बॉम्बे में, tentative date is first August से लेके आठ अगस्त है, वो मैं कल या परसों एक और वीडियो लेकर उसमें बता दूंगा। It will be a eight day batch, eight day आठ घंटा, ठीक है, इफेक्टिव सात घंटा, ब्रेक वेक मिला के मान लेते हैं हम लोग, सात घंटा, seven eight fifty six fifty six hours. तो यहाँ पर अगेन लाइव क्लास में पढ़ाऊंगा फेस टू फेस, वो लाइव जूम पर होगा। जिनको टीचर चाहिए सामने वो वो आप क्रैश कोर्स वाला अटेंड कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरे को घर पे मेरे कन्वीनियंस पे पढ़ना है, मैं क्लास अटेंड नहीं कर पाऊंगा कर पाऊंगी, आप रिकॉर्डेड ले सकते हैं। सर कहाँ से लेना है, नीचे टिकर घूम रहा आपको दिख रहा है, तो फोन नंबर भी है वहां पर nine nine eight seven zero four five five six five, वहां कॉल कर सकते हो, या you can visit W W W L E T S let's learn India dot in, ठीक है। अब अगर किसी को F R A F M में भी दिक्कत है तो इस बार शुभम सर है जिनके पास छियासी, अठासी, पचहत्तर, छिहत्तर मार्क्स आए हैं, ठीक है। So you go to video lectures, you go to C A final, तो वो प्रैक्टिस बैच करा रहे हैं, सम सॉल्व करा रहे हैं। और एफ आर के जो सर है Vishal Jain sir, he is doing F R live, it's a super thirty batch, only thirty students in that batch. ये वो बैच है A F M audit F R, so A F M and audit is recorded, F R is live, ठीक है। एंड आप इसको बाय कर सकते हो। किसी को अगर स्पेसिफिकली एफ आर चाहिए या ऑडिट चाहिए या ए एफ एम चाहिए, आप विजिट कर सकते हो वेबसाइट पे, हम जाके देख सकते हो। अच्छा, नाउ अब यहाँ पर आप देखोगे ना free resources, so when you go to free resources, तो मैंने जो मेरा कंटेंट, जैसे कारो के नोट्स हो गए, कोई हैंड रिटर्न नोट्स हो गए, एस आर ई की सीरीज हो गई, सो जैसे कारो ट्वेंटी ट्वेंटी हैंड रिटर्न, ठीक है, कारो twenty twenty hand written, tax audit तो अभी है नहीं, एस ए का एनालिसिस हो गया, ये तो इंटर का है। फिर नीचे आपको दिख रहा होगा S R S hand written notes, E S G, digital audit, ये सब हैंड रिटन नोट्स है क्लास के, ठीक है। S A E series, S R E की सीरीज, स्पेशलाइज एरिया की सीरीज यहाँ पर है। अच्छा, अब यहाँ मिल जाएगा। एस एफ एम के, अभी तो ए एफ एम की सीरीज भी यहाँ पर आएगी। अच्छा, इसमें एक और सीरीज अभी ऐड हो जाएगी, अभी मैं जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो एडेड नहीं है। जो विशाल जैन सर है, उन्हें कोई डिस्काउंटिंग रेट कुछ है एफ आर में, मुझे आइडिया नहीं है क्या है वो, उनकी एक डिस्काउंटिंग रेट की एक पी डी एफ है, वो उन्होंने यहाँ पर डलवाने को दी है, तो I think अभी डल जाएगी, आज डल जाएगी ये, तो आप वो भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि डिस्काउंटिंग रेट बहुत जगह लगता है, तो आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। So it's a request for everybody, जो मैंने आपको स्ट्रैटेजी बताई है आप वो फॉलो कीजिए, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत हो, कुछ बात करनी हो, can contact me on Telegram, Instagram, phone कर सकते हो, ऑफिस में बोलो सर से कनेक्ट करवा दो, they will match my time. And please stick to I C A I material. मैं आपको कहानी दिखा देता हूँ, ये एफ आर है, study material, study material, study material, study material, R T P May twenty question, November twenty two study material, ठीक है। देख लो मॉड्यूल है, दो क्वेश्चन नए हैं, मई चौबीस का पेपर है, दो तारीख को जो हुआ था, दो क्वेश्चन नए हैं। क्या लिखा है, seventy four marks out of eighty eight marks from study module. A F M eighty four marks out of eighty eight marks. क्या है, figure different, new plus similar, same figure different, figure different, figure different, यही करता है आईसीएआई, सेम है, ठीक है। ऑडिट, ओल्ड क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है, फिर study material, study material, study material, study material, study material, M T P, study material and study material, बस वही है। हाँ, जो न्यू क्वेश्चन आए थे S R E S R E वो नए हैं, बाकी सब तो स्टडी मटेरियल से आया हुआ है। तो please stick to I C A I study material, R T P, M T P, उसको अगर ढंग से कर लिया, लिख के प्रैक्टिस कर लिया, पक्का पास हो। Okay, so all the best guys. If you need any assistance you can contact the number which is given below और contact on Telegram, Instagram, and all the best. अब की बार नवंबर पार, अब की बार आखिरी बार। Bye guys, take care.